हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? तो ये देखिए, सुबह हो गई है और सुबह का आपको नज़ारा मैं दिखा रही हूँ। देखिए कितना कोहरा हो रहा है। हमारे यहाँ पर बारिश हो गई थी तो बारिश की वजह से देखिए काफ़ी ठंड बढ़ गई है। और वैसे भी यहाँ पर गंगा किनारा है तो गंगा किनारे तो आप समझ सकते हैं काफ़ी ठंड हो जाती है। और इधर देखिए गाय वगैरह हमारे यहाँ सुबह ही आ जाती हैं, क्योंकि प्लॉटिंग पड़ी हुई है काफ़ी। हमारा मकान अभी कुछ दिन पहले ही बना था तो काफ़ी प्लॉटिंग पड़ी हुई है तो पीछे गाय वगैरह घूमती रहती हैं। और सुबह में मैं जल्दी उठ जाती हूँ, क्योंकि छोटा बेटा है मेरा तो अभी वो सोया हुआ है तो मैं सोचती हूँ कि जब तक वो सो रहा है तो मैं अपने सारे काम निपटा लूँ। तो इसीलिए मैं सुबह में उठ के और झाड़ू पोछा वगैरह करके नहा धो लेती हूँ। उसके बाद फिर आराम से जब वो उठ जाता है तो काम करती रहती हूँ। बट अभी वो सो ही रहा है तो मैंने सोचा चाय बना लूँ। बेटी मेरी उठ गई है तो हम दोनों के लिए हम चाय बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने चाय बना ली है। और आप सोच रहे होंगे कि मैं पत्ती थोड़ी हल्की ही डालती हूँ चाय में, क्योंकि बेटी पीती है इसलिए उसको डार्क चाय ज़्यादा पसंद नहीं है। तो हम दोनों के लिए ही केवल मैं ब्रेकफास्ट बनाऊंगी, मतलब हम तीनों के लिए। थोड़ा बहुत पराठा मेरा बेटा भी खा लेता है। तो यहाँ पर ये मैंने आटा तैयार करने के लिए मैंने आटा ले लिया है और थोड़ी सी मैंने यहाँ पर अजवाइन डाल दी है और नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार। तो मैं आज मेथी के पराठे बना रही हूँ कि ये मैंने मेथी जो है साफ़ करके कट करके धो के ले ली है और इसको आटे में मिक्स कर लिया है और इसको अच्छे से मैं आटे में गूँथ लूँगी तो हमारा हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा और बेटी चाय से खा लेगी। मुझे अचार वगैरह से ज़्यादा अच्छे लगते हैं तो मैं अचार वगैरह से ले लूँगी और चाय बना ही ली है। तो यहाँ देखिए मेरा आटा गूँथ के तैयार हो गया है और सुबह में हमारा ब्रेकफास्ट ऐसे ही होता है कि कभी पराठा बना लिया, कभी पोहा बना लिया और कभी उपमा बना लिया, तो ऐसे ही होता है। बेटा भी खा लेता है मेरा। मिर्ची मैंने इसमें नहीं ऐड की है क्योंकि बेटा मेरा मिर्ची कम खाता है, तो मैंने हरी मिर्च काफ़ी तीखी थी तो मैंने वो डाली नहीं है। तो यहाँ मैंने पराठे बना लिए हैं देखिए। तो आप चाहें तो आप घी के बना सकते हैं, बट मैं ऑयल के ही बना रही हूँ, रिफाइंड ऑयल के।
तो बेटी को मेरी को गोल पराठे ज़्यादा पसंद नहीं है, वो केवल जो आलू वगैरह के भरे हुए पराठे होते हैं गोल उन्हीं को खाती है। बट जो सिंपल या वैसे मिक्स वाले जो पराठे होते हैं तो उसे तिकोने पराठे ही पसंद हैं। तो कहते हैं ना कि बच्चों की पसंद ही मैन होती है, क्योंकि बच्चे जैसा खाएँ हमें वैसा ही बनाना पड़ता है। बट मैं कोशिश करती हूँ कि मैं उन्हें हेल्दी ही खिलाऊँ, क्योंकि बाहर का खाना आपने देखा है, बाहर के जो खाने होते हैं फास्ट फ़ूड, वो बच्चों को काफ़ी पसंद होते हैं। बट मैं कम से कम ही उनको ला कर देती हूँ, क्योंकि मैं घर पर ही उन्हें हेल्दी खाना बना देती हूँ। और मैं कोशिश करती हूँ कि उन्हें वो खाना पसंद भी आए। तो यहाँ ये मेरे देखिए पराठे सिक चुके हैं और हमारा ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है। तो आप भी आ जाइए खाने के लिए। और ये काफ़ी हेल्दी होते हैं। मैं इसी तरीके से कभी जो है पालक के पराठे और कभी अब ठंड आ रही है तो बथुआ आएगा, बथुआ के पराठे। इसी तरीके से जो भी सीजनेबल सब्जियाँ होती हैं मैं उनको कद्दूकस करके पराठे बना देती हूँ। अगर बच्चे नहीं खाते जिस सब्ज़ी को तो मैं इसी तरीके से उनको पराठे बनाकर खिला देती हूँ, जिससे कि उनको हर वो विटामिन्स मिले। तो यहाँ हमारे पराठे देखिए अच्छे से सिक चुके हैं और काफ़ी टेस्टी लगते हैं ये चाय के साथ या अचार के साथ या दही के साथ, जिससे भी आप खाना चाहो। और यहाँ मेरी चाय बनकर हो गई है रेडी। तो आ जाइए, आप भी पी लीजिए चाय और पराठा। तो मैं बच्चों को नाश्ता लगा के दे देती हूँ। और ये देखिए चाय पराठा हमारा तैयार है। तो काफ़ी हेल्दी नाश्ता है ये। और मैं सुबह में ऐसे ही सारे काम।
हेलो फ्रेंड्स, तो मेरा ब्रेकफास्ट जो है ऑलरेडी हो चुका है और मैंने बच्चों को भी ब्रेकफास्ट करा दिया है। तो मैंने सोचा आप लोगों से कुछ बातें कर लूँ और आप भी शायद मेरे से कुछ बातें जानना चाह रहे होंगे कि थंबनेल पे आखिर flyingbeast का ये थंबनेल क्यों लगा रखा है। तो मैं आज आपको क्लियर बता दूंगी कि मैंने ऐसा ये थंबनेल क्यों लगाया है, क्योंकि कहते हैं ना कि हर इंसान के जीवन में एक इंडियन आइडल होता है और वो उसको हमेशा अपना कहते हैं ना एक गुरु या कुछ भी कह लीजिए आइडल मानते हैं। तो ये जो flyingbeast हैं ये भी मेरे, ये मेरे आइडल हैं और मैं इनसे बहुत कुछ सीख रही हूँ और सीखना चाहती हूँ। और जो इनकी मैं मिसेज हैं यानी कि रितु मैम, वो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, उनका नेचर और मैं बता नहीं सकती कि आप समझ सकते हो कि काफ़ी अच्छी हैं और मुझे वो बहुत अच्छी लगती हैं। तो पूरी फैमिली ही कहते हैं ना कि हम मेरे जीवन में उनका बहुत ही बड़ा महत्व है और मैं उनकी वीडियो काफ़ी लंबे समय से देखती आ रही हूँ और मैं हमेशा ही, एक बार क्या हुआ कि मैं यूट्यूब चैनल खोल के बैठ गई थी तो उनकी वीडियो अचानक से आ गई तो मैंने उन देखा। तो अब मैं मतलब हर रोज़ वही वीडियो उनकी जो आती हैं तो मैं डेली उनका वीडियो देखती हूँ और मुझे काफ़ी पसंद है वो। और उनकी वीडियो में एक रियलिटी नज़र आती है जो मुझे लगता है कि मैंने और वीडियो तो नहीं देखी और किसी भी यूट्यूबर की, बट मुझे उनकी वीडियो में सुबह से शाम तक की रियलिटी नज़र आती है और मुझे ऐसा लगता है कि मैं उनके आसपास ही हूँ, उनको देख रही हूँ, उनको महसूस कर रही हूँ, उनकी फैमिली को। और उनकी जो बेटी है क्वीट सी रसभरी और बहुत प्यारी सी है। तो कल जब मैंने देखा बेटी का उनका जो हैंड था वो ब्रोक हो गया तो मुझे काफ़ी दुख हुआ क्योंकि मेरे बेटे का भी दो बार हो चुका है ऐसा। और मैं जान जान सकती हूँ, समझ सकती हूँ कि जब बच्चे परेशान होते हैं, रोते हैं, दुखी होते हैं तो एक पेरेंट्स के ऊपर क्या गुजरती है मैं अच्छे से जानती हूँ क्योंकि मेरे साथ भी एक छोटा बेबी है और जब वो बीमार हो जाता है या उसका जब मेरे बेबी का भी हाथ ब्रोकअप हो गया, मतलब ब्रोक हो गया था तो मैं भी काफ़ी परेशान हो गई थी और डॉक्टर के पास ऐसे ही लेके भागी थी। तो मेरा कुछ और वो नहीं है कि मैं उनका थंबनेल क्यों लगाई हूँ, बस यही है कि मुझे वो काफ़ी पसंद है, मतलब पसंद से मतलब है उनके, मतलब एक Ideal हैं वो मेरे लिए। तो और फिर उनके बराबर तो मैं कभी पहुँच ही नहीं सकती। मुझमें और उनमें ज़मीन आसमान का अंतर है, क्योंकि मैं कभी देखती हूँ उनकी फैमिली में कि वो छोटे और बड़े में, अमीर और गरीब में कभी फ़र्क नहीं नज़र करते, क्योंकि उनकी फैमिली में जो भाभी जी हैं और उनके बच्चे हैं वो उनके फैमिली मेम्बर की ही तरह रहते हैं। बच्चे उनके साथ रसभरी के साथ खेलते हैं, जो भाभी जी हैं जो काम करती हैं। और मैंने देखा कि शॉपिंग के लिए अक्सर वो भाभी जी को और उनके बच्चों को गाड़ी में बिठा के अपने साथ ही ले जाते हैं। आजकल मैंने काफ़ी सारे सेलिब्रिटी देखे हैं, वो गरीबों को कुछ मतलब बहुत बेकार नज़रिए से देखते हैं, नज़र से, लेकिन उनकी नज़र ऐसी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। और वो हमेशा उनको अपनी फैमिली ही मानते हैं। तो मैं भी कहीं समझती हूँ कि जो उनके घर में जो भाभी जी हैं काम करने वाली तो मेरी भी शायद आ, मतलब इतनी ऊँची हैसियत नहीं है कि आ, मैं flyingbeast की बराबरी करूँ। मैं तो आ, उनके काम जो करती हैं शायद आ, उनके जैसी ही होंगी। बट कहते हैं ना कि उनका दिल बहुत बड़ा है, बहुत, क्योंकि वो हम लोग जो हमारे जैसे लोग हैं उनकी बहुत केयर करते हैं, उनको बहुत रेस्पेक्ट देते हैं। तो मेरा वीडियो बनाने का बस यही मकसद है कि भगवान करे ऐसे लोग अगर सारी दुनिया में हो जाएं तो गरीबों को कोई गरीब ही नहीं कहेगा, कोई भी। तो बस मेरा यही था आज का वीडियो, और वो मेरे Ideal हैं और कुछ नहीं। मैं उन्हें बहुत ऊंचा दर्जा देती हूँ और हमेशा उनकी वीडियो देखती हूँ और मुझे उनकी फैमिली बहुत पसंद है। तो thank you. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।